वेलकम दोस्तों, आज हम लोग guardian of galaxy trailer को ब्रेकडाउन करेंगे। उससे पहले हॉलिडे स्पेशल में हमें ये पता लग चुका है कि मेंटिस और पीटर भाई बहन हैं। इसके अलावा drax भी कपड़े पहनने लगा है। इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। आज के trailer breakdown में हम सबसे पहले देखते हैं कि मार्वल स्टूडियो का जो लोगो है उसका डिजाइन बिल्कुल उस ऑडियो कैसेट की तरह है जो पीटर हमेशा सुना करता है। मार्वल कुछ हमेशा यूनिक करता है अपने लोगों के साथ, इस बार उसने ऐसा किया है। इसमें जो कॉस्ट्यूम्स गार्जियंस ने पहन रखी है उसका डिजाइन rocket के कॉस्ट्यूम जो कि कॉमिक से लिया गया है उससे बहुत ही मिलता जुलता है। इस ट्रेलर में देखने पे हमें पता चलता है कि अब वो लोग ऐसे ही स्पेस में घूमने वाले व्यक्ति नहीं रह गए हैं, उनके पास अपने कॉस्ट्यूम्स हैं और वो पैसे लेते हैं। इसके अलावा वो लोगों की रक्षा करते हैं और काफी पॉपुलर भी हैं, लोग उनकी बातें मानने लगे हैं। और इसमें उनकी जो शिप दिखाई गई है वो बिल्कुल नई है और नए तरह का डिजाइन है उसका, जो कि हमें हॉलीडे स्पेशल में भी देखने के लिए मिला था। और ट्रेलर के स्टार्टिंग में वो अमेरिका आते हैं, क्योंकि जब वो मैनहट्टन नदी के पार करते हैं तो वहां पे हमें स्टैचू ऑफ लिबर्टी सामने दिखाई देती है, लेकिन जब वो लैंड करते हैं तो वो एरिया बिल्कुल 1980 की तरह लगता है। और नीचे उतरने के बाद वहां पे जो लोग दिखते हैं वो एक तरह के एनिमल हाइब्रिड्स होते हैं। यहाँ पे पीटर उनको शांति प्रस्ताव देता है, लेकिन drax उनके बच्चे को बॉल से मार देता है, जो कि comedy दिखाता है, जो कि जेम्स गन का स्टाइल है, कैसे एक्शन comedy इन सबको एक साथ मिला जुला के परोसना, और इसी के तो हम लोग सब फैन हैं। अब इन सब में drax कॉस्ट्यूम पहने हुए है। इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि देव बटिस्ता ने कहा था कि इस उम्र में वैसी फिजिक मेंटेन करना उनके लिए मुश्किल हो रहा है, तो शायद उस चीज के चलते जेम्स गन ने उन्हें कपड़े पहना दिए। और इसमें बेबी ग्रूट बहुत बड़ा हो चुका है और बहुत ताकतवर भी दिख रहा है। और इस अर्थ पे जो हमें एनिमल हाइब्रिड दिख रहे हैं वो अपने वाला अर्थ नहीं है, वो एक अनदर अर्थ है जिसे इस मूवी के विलन high evolutionary ने सन के अपोजिट डायरेक्शन में बना के स्थापित किया था। और यहाँ पे वो अलग अलग तरह के ह्यूमंस और एनिमल्स पे एक्सपेरिमेंट करके हाइब्रिड बनाता है, जिसका एक एग्जाम्पल rocket भी है। rocket इन सब चीजों से गुजरा है। और इस ट्रेलर में आप देखेंगे कि जब मेंटिस बोलती है कि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हम कहाँ से आए हैं, तब rocket को दिखाते हैं, वो मासूम सा rocket जिससे कोई हाथ खींच के ले जा रहा था। यानी एक तरह से ये पूरी मूवी rocket के पिछली कहानी को आगे की ओर दर्शाएगी। अब यहाँ पे हम लोग high evolutionary के बारे में बात करेंगे। वो एक्सपेरिमेंट करके ह्यूमन रेस को परफेक्ट बनाना चाहता है, जिसके चलते वो एनीमैन बनाता है, यानी combination of animals and human. और इसी का नतीजा आप इस ट्रेलर में देख सकते हैं, जो ये लोग घूम रहे हैं वो आधे इंसान आधे एनिमल्स हैं, और उसी एक्सपेरिमेंट का नतीजा rocket भी है। इस ट्रेलर में आगे देखने पे हमें पता चलता है कि पीटर भी अब अपनी सारी पूरी पुरानी बातों को भुला के अपने आप को नई जिंदगी में ढाल रहा है, जिसका सबूत उसके कानों में लगा हेडफोन है। अब वो अपने पुराने हेडफोन ना यूज करके नए तरह के हेडफोन यूज कर रहा है और गाने सुन रहा है। वो थोड़ा समझदार हो गया है और सिर्फ गमोरा के पीछे पागल नहीं है। अभी वो भी पूरा सिंसियर हो चुका है, गार्जियन बन चुका है, लीडर बन चुका है और अपने पूरे कंपनी को साथ लेके चल रहा है। अभी ट्रेलर में आगे हम देखते हैं कि वो लोग रंग बिरंगे सूट्स पहन के एक अजीब से तरह दिखने वाले मांस वगैरह के मशीनरी टाइप के जगह पे कूद रहे होते हैं। कॉमिक्स में इस जगह को high evolutionary का अड्डा बताया गया है, तो वो वहीं जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज नोटिस करने वाली बात है, rocket नहीं है साथ में। इसका मतलब ये है कि rocket high evolutionary के कब्जे में है और ये सब उसे बचाने जा रहे हैं। इसके अलावा इस ट्रेलर में हम लोग गमोरा को भी देखते हैं, जो पुरानी फोटोज को देख के कुछ याद करने की कोशिश करती है। यानी वो अभी आपको पता ही होगा एंड गेम के बाद वो ऐसे ही कहीं चली गई थी, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं थी कि वो पीटर से प्यार करती है और इन लोगों के साथ उसका इतना लगाव था। वो शायद याद कर रही है, कोशिश कर रही है ताकि इन लोगों के साथ रहे। एक सीन में हम लोग drax को दिखाते हैं जिसके चेस्ट पे कोई चोट लगा हुआ है और ये लोग उसे कंधे पे लेके जा रहे हैं। इसका मतलब है drax को चोट लगा है और ये लोग सब साथ दे रहे हैं। अब इस मूवी में drax का जो रोल है वो कुछ ऐसा होने वाला है कि लास्ट में कुछ कमाल करेगा, वो कुछ अलग करेगा, क्योंकि डेव बतिस्ता ने भी कहा था ये हो सकता है उसकी लास्ट मूवी हो, तो हो सकता है या तो उसको मार दिया जाए लास्ट में या वो खुद मर के rocket को बचा ले, कुछ भी हो सकता है, हमें बस इंतजार करना है इसका। इसके अलावा rocket कहता है कि मैं अपने अतीत से बहुत भाग चुका हूँ, अब इसका सामना करना है। यानी rocket अपने पुराने अतीत जहां पे उस पर एक्सपेरिमेंट किए गए थे उसका सामना करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब जब वो वहां पकड़ा जाता है या उसे लेके जाया जाता है तो अपनी पुरानी प्रेमिका लायला से मिलता है। वाह, रोमांटिक रोमांटिक रैकून अपना rocket भी रोमांटिक है भाई। एक सीन में पीटर एक आदमी को लेकर नीचे कूद रहा होता है, वो जेंडर की तरह दिख रहा है थोड़ा सा। अब आपको तो पोस्ट क्रेडिट याद होगा जिसमें थॉर इनको बताता है कि जेंडर पे हमला हुआ है, तो हो सकता है कि स्टार्टिंग में इन्हें जेंडर पे या बीच में कहीं जेंडर को बचाने बचाता हुआ दिखाया जाए। rocket को एक सीन में बहुत तड़पता हुआ दिखाते हैं और उसके चेहरे पे एक मशीनरी लगी होती है जिससे हमें पता चलता है कि वो पकड़ा गया है और उस पर टॉर्चर किया जा रहा है। तो ये तो कंफर्म है कि rocket पकड़ा जाएगा और rocket पर टॉर्चर होगा और ये लोग उसे बचाने जाएंगे, यानी पूरी मूवी की स्टोरी rocket पे ही घूमेगी। और ऐसा ना हो कि ये rocket को ही लास्ट में मार दे, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। मुझे तो drax का लग रहा है, आप लोगों को क्या लग रहा है कमेंट करके बताइए। इसका कारण एक और ट्रेलर में देखने में लग रहा है क्योंकि एक जगह पे पीटर काफी चिल्ला रहा है और वो जगह देखने में एक हॉस्पिटल जैसी या टेस्ट टेस्टिंग जैसी लग रही है और वहां पे ब्लड भी ड्रिप करता हुआ दिखाया जा रहा है और पीटर एकदम पागलों की तरह चिल्ला रहा है। अब इस ट्रेलर में एंट्री होती है एक नए कैरेक्टर की जिसका नाम एडम है। अब आपको guardian of galaxy की पहली मूवी याद होगी, उसके एंड क्रेडिट में हम लोग जो गोल्डन स्किन वाली लेडी होती है उसको दिखाते हैं और वो बोलती है कि हमने एक नया मनुष्य बनाया है जो कि guardian of galaxy से जाके बदला लेगा, और ये होता है एडम। अब एडम को समहाउ high evolutionary ले लेता है, उसके बारे में उसे बताता है कि तुम्हारा भाई इस तरह से बनाया नहीं गया है कि तुम सिर्फ guardians of galaxy से बदला लो, तुम कुछ और भी कर सकते हो, और उसको एक नया नाम देता है वारलॉक। सो अब इसका पूरा नाम हो जाता है adam warlock. अब इसका भी हमें देखने के लिए मिलेगा। अब लेकिन एमसीयू तो मतलब अभी कुछ दिन पहले ऐसा कर रही है कि नया कैरेक्टर लाके उसको उसी में मार देती है तुरंत दस मिनट में, लेकिन इस कैरेक्टर के साथ ऐसा ना हो और हमें इस कैरेक्टर के बारे में आगे बहुत अच्छा कुछ देखने के लिए मिले। इस ट्रेलर में एक जगह पीटर को नेब्यूला अपने गोद में उठा के लेके जा रही होती है, साथ में सारे होते हैं। ये comedy सीन की तरह लग रहा है क्योंकि इसमें rocket एकदम स्टाइल में पीता हुआ जा रहा है। और इस ट्रेलर के लास्ट में हम देखते हैं कि पीटर और ग्रूट बड़े अच्छा से दो दो गन लेके, ग्रूट तो बहुत सारे गन लेके दुश्मनों से लड़ाई कर रहा होता है और वो I am ग्रूट की जगह वी आर ग्रूट कहता है, जो अच्छा लगता है। मैं तो इस मूवी का बड़ी बेसब्री से वेट कर रहा हूँ, लेकिन मैं rocket को भी मरता हुआ नहीं देखना चाहता और drax को भी मरता हुआ नहीं देखना चाहता। आप अपने विचार कमेंट में दे सकते हैं। और छः सालों के बाद आखिरकार हमें 2023 में guardian of galaxy का वॉल्यूम 3 देखने के लिए मिलेगा। तो लेट्स वेट एंड वॉच, देखते हैं क्या होता है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो बहुत अच्छा लगा हो, ना, ना अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताइए, कुछ सुधार करने की ज़रूरत है वो भी बताइए। और अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब तो कीजिए ही, मेरे चैनल को ग्रो करवाइए, कम से कम हज़ार सब्सक्राइबर तो करवाइए। धन्यवाद।